आज हम बनाने जा रहे हैं खट्टा आम बनना तो चलिए बनाना हम शुरू करते हैं आम बनने के लिए मैंने ये दो आम ली हैं और आम हमेशा ऐसी गोल और बड़े होने चाहिए लंबे आम नहीं लेना चाहिए कि हो मिठे निकलाते हैं कि क पहले ऐसे काटेंगे इसका उपर कह हुम निकाल देंगे इसके बाद इसको हुम चेलेंगे हैं ऐसे इसको छीलते रहेंगे दोने चाहिए है अम मैं इस डोंगे में और बन निकालनाखस अजिसे घुटे च्छिल के हम निकालेए यह दोनों आम हमने इसमें काट लिया है अब इसमें हम आदग गलास पाने डालेंगे और इसको हम खुबलने रखेंगे गया सोन कटेंगे अब इसको हम पांच मिनट इसको आम को उभा लेंगे अब यह खुड़ा सा कच्छा रहा है आम दो मिनट इसको हम और उभा लेंगे आम बन गया है अब इसको ठंडा होने के लिए हम रख देंगे गयास और अब एक तम ठंडा हो गया यह अब हम इसको मिक्सी में पीसेंगे जह मैंने में एक मिक्सी का जार लिया है इसमें मैं आम को डालूँगे इसमें यह पोदीना डालूँगे तो पोदीना पन्ने में में से ज्यादा होना चाहिए यह जीरा बुनावा है जीरा पॉडर है यह काला नमक है यह हींगे अब इसको यह बिने करें अब इसको हम पीसेंगे आम एकदम पीस चुका है पड़िया एकदम कलर भी अच्छा आया है अब इसको कटोरी में चानेंगे इस चल्ली में हम इसको चानेंगे गाड़ा जाता है इसमें थोड़ा सा पानी और डालेंगे डालेंगे इसको ऐसे करके चान लेंगे आम पन्ना एकदम बढ़िया बना है खुश्बू भी अच्छी आ रही है और देखने में भी अच्छा लग रहा है अब हम इसको गिलास में तयार करेंगे गिलास में डालेंगे क्छोन शुट अब़ुमस के वप ।षण कि अपन्ना तयार है वीडियो कैसी बनी है आप वीडियो को लाइक करें शेयर करें और कमेंट करके चलू करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब चलू करें ए झाल आप देयर करें या दोन वीडियो मेरे खाक करें जार हैं और मेरे तार करें पसलू करें आयार है पमके पेस्मरा enabled येपना पूंसरी ख西pa में जात learn फिज़